नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्मार्ट सेल्फ स्टडी में। आज हम पढ़ेंगे Chester इरविंग barnard के बारे में, सी आई barnard, जिनका नाम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अप्रोच है, System Approach के साथ जोड़ा जाता है। देखिए, ये एक पेशे से ये या फिर ऑर्गेनाइजेशनल एनालिसिस को पढ़ने के हिसाब से इनको मैं कहूँगा बिहेवियरलिस्ट, क्योंकि ये व्यवहार के ऊपर, ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर इन्होंने अपना थॉट प्रोसेस डाला कि ह्यूमन बिहेवियर कैसे एक सिस्टम को या एक organisation को एक बढ़िया गति देता है या एफिशिएंसी देता है। तो देखिए, जो टेलर की जैसे एक साइंटिफिक अप्रोच थी या फिर क्लासिकल अप्रोच थी, ये सब बोलती थी स्ट्रक्चर पर ज़्यादा जोर था और मशीन बनाने पर तुले थे आदमी को, मतलब उन्होंने ह्यूमन व्यू जो था वो आदमी का देखा ही नहीं। फिर एल्टन मेयो आए, उन्होंने ह्यूमनिस्टिक व्यू लिया, ठीक है। उसी के आगे वाली जो कड़ी थी, उसकी आगे वाली कड़ी फॉलो की Chester barnard और इनके कुछ साथियों ने। तो अब देखते हैं इनके बारे में। देखिए, C I Barnard 1886 to 1961 developed the line of thought initiated by M P Follett. Mary Parker Follett भी एक इंपॉर्टेंट थॉट प्रोसेस वाली लेडी थी, उनको एक तरह से मसीहा ऑफ Public administration के नाम से भी उनको रखा जाता है, बड़े-बड़े नाम दिए जाते हैं। उन्होंने एक organisation को एक सोशल सिस्टम कंसीव करने की सोची barnard जी ने, ठीक है। उन्होंने जो थॉट था एम पी फॉलेट का कि एक organisation सोशल सिस्टम है, अगर हम उस सोशल सिस्टम के या उस सोसाइटी के मानकों के अनुसार हम रखें तो हम अच्छे आउटपुट ले सकते हैं लोगों की, कैसे। और ये जो सी आई barnard है, ये सोशल सिस्टम स्कूल जो है इसके स्पिरिचुअल हेड भी माने जाते हैं। Barnard is considered one of the more pioneer of the behavioural movement in public administration. जो Public administration की बिहेवियरल मूवमेंट थी ना, जैसे ह्यूमनिस्ट मूवमेंट के एल्टन मेयो हो गए, साइंटिफिक मूवमेंट के टेलर हो गए, तो बिहेवियरल मूवमेंट के साथ Public administration का जुड़ाव माना जाता है। In fact he is the full first blown behaviouralist, मतलब इतना इन्होंने काम किया इसमें कि फुल ब्लोन, मतलब कि ऐसा नहीं कि इन्होंने कोई एक आस्पेक्ट टच किया, पूरी तरह से इनको एक बिहेवियरलिस्ट माना जाता है। और ही emphasized on the socio psychological aspect of administration and management. देखिए, एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट जो है वो केवल एक साइंस नहीं है, वो आर्ट भी है। क्यों? क्योंकि उसमें आदमी की लीडरशिप, डिसीजन मेकिंग पावर, उसकी पर्सनल क्वालिटीज़ का भी इफेक्ट पड़ता है। तो उसमें हमें उसकी सोसाइटी, कौन सी सोसाइटी से आ रहा है और कैसे साइकोलॉजी है उसकी, वो भी स्टडी करना ज़रूरी है, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेशन इनके लिए एक सोशल एक्शन है, कोऑपरेटिव सोशल एक्शन है, किनके लिए? barnard जी के लिए। The ideas of Barnard influence the decision making theory of Herbert Simon. Herbert Simon ने एक डिसीजन मेकिंग थ्योरी दी थी, उसको भी इन्होंने इफेक्ट किया।
The new human relation approach या थ्योरी बाय क्रिस आर्गिरिस, उसको इन्होंने इफेक्ट किया, जिसमें डगलस मैकग्रेगर जो थे उनकी मोटिवेशन थ्योरी, अब्राहम मैस्लो की नीड हायरार्की थ्योरी, इन सबको भी उन्होंने इफेक्ट किया। फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग की द टू फैक्टर थ्योरी, इन सबको मतलब काफ़ी इन्होंने इससे इंस्पिरेशन ली। और system approach of organisation analysis करके जो डेवलपमेंट आया उसमें बर्नार्ड का बहुत बड़ा हाथ था। तो Barnard contribution to the understanding of organisation behaviour is one of the significant landmarks in the evolution of administrative thought. Administrative thought के एवोल्यूशन में जो बर्नार्ड ने ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की स्टडी का जो कॉन्सेप्ट दिया है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही मशहूर रहा है। उनकी बहुत फेमस बुक्स है the function of executive and organisation and management 1848, 1838 और 48 में लिखी गई। उनके कुछ कॉन्सेप्ट देखते हैं। Formal organisation as cooperative system. देखिए फॉर्मल organisation वो होता है जिसका एक बना बना स्ट्रक्चर होता है, जैसे मिलिट्री हो गया, गवर्नमेंट organisation हो गए, मतलब मान लीजिए आईओसी हो गया, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गया, ओएनजीसी हो गया, बैंक हो गया, एलआईसी हो गया, ये सब फॉर्मल organisation है। तो इसमें क्या है कि इन्होंने ये बोला कि एक system of consciously coordinated activities of forces of two or more persons, मतलब दो से ज़्यादा आदमी अगर सिस्टमेटिकली कोऑर्डिनेटेड एक्टिविटीज़ करते हैं तो इसको कोऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है, फॉर्मल organisation कहा जाता है। तो उन्होंने ये भी कहा कि एक अच्छा organisation या organisation कब एग्जिस्टेंस में आता है, जब people are able to communicate with other, each other, cooperate करते हैं और common objective, communication, cooperation and common objective जो हमारा रहेगा तो हमारा एक cooperative system प्ले में आता है। तो ये एक तरह का फॉर्मल organisation भी एक तरह का cooperative system ही है, भले ही वो रिजिड हो। Informal organisation as a natural system. देखिए इनफॉर्मल organisation क्या है, जो हम पर्सनल कॉन्टैक्ट से, देखिए एक हम जैसे किसी organisation में पहली बार जब भर्ती होते हैं तो हमार हम किसी बैच में ट्रेनिंग करते हैं, उस बैच में हमारे मित्र बन जाते हैं, उस मित्र में भी हमारी एक मंडली होगी ऐसी, ठीक है, वो मंडली जो होगी वो एक इनफॉर्मल ग्रुप हो गया। हमारे फ्रस्ट्रेशंस, हमारी मुसीबतें, हमारी परेशानियाँ, वो सब लोग ज़्यादा जानते होंगे, ना कि हमारा organisation जानता होगा। ठीक है, वो जो तुम्हारा बॉस होगा वो ये नहीं जानता होगा कि तुम किस लड़की से प्रेम करते हो, लेकिन आपका जो इनफॉर्मल ग्रुप होगा ये पक्का जानता होगा कि आपका प्रेम प्रसंग क्या है, आपके घर में परेशानी कितनी है, आपकी मम्मी कब बीमार थी, वो सब पता होगा उनको। तो ये एक इनफॉर्मल organisation भी होते हैं, एक फॉर्मल organisation भी, ये बात हमें मानना पड़ेगा और नेचुरली बन जाते हैं। ठीक है, तो इन्होंने ये कहा कि फॉर्मल organisation को वाइटलाइज करना और कंडीशन करने में इनफॉर्मल organisation का बहुत बड़ा हाथ है। ये देखिए इन्होंने यहाँ पर ये कहा। तो ये तीन तरह के फंक्शन करते हैं। देखिए जो इनफॉर्मल organisation है वो जो ऑटोमेटिक चैनल होता है ना, जैसे बॉस से आप, भाई उसका बिहेवियर कैसा है, organisation का स्ट्रक्चर ऐसा है कि आप अपने बॉस से डायरेक्ट बात नहीं कर सकते, उसके अलावा किसी को, वो आपका उम्र का नहीं है, आपकी थॉट का नहीं है, शायद आपको समझे ना समझे, इस ये संकोच करके आप नॉर्मल चैनल फॉलो ना करते हुए अपने दोस्तों के साथ वो चीज़ ज़्यादा शेयर करोगे, या उसको अनइम्पॉर्टेंट लगे ये मुझे क्यों बता रहा है, इसकी लव में परेशानी है तो इसके घर में कुछ परेशानी है तो गेट लॉस्ट यार, talk to me about organisation. कुछ कुछ आदमी ऐसे भी होते हैं, आदमी संकोच कर जाता है।
दूसरा, कोहेसिवनेस मेंटेन रहती है, आपस का एक संबंध मेंटेन रहता है, जिससे organisation सोशियोलॉजिकली और साइकोलॉजिकली बहुत मजबूत रहता है और स्टेबिलिटी रहती है उसमें। और एक आदमी पर्सनल इंटीग्रिटी, सेल्फ रिस्पेक्ट और इंडिपेंडेंस ऑफ चॉइस भी फील करता है इनफॉर्मल organisation में। क्यों? क्योंकि देखिए, maintaining a personality of individual against effects of formal organisation which tends to disintegrate the personality. देखिए, फॉर्मल organisation क्या है ना, बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड और रिजिड होता है। वो कई बार क्या होता है, आपको मजबूर करता है कि आप organisation के तरीके से बिहेव करें। ठीक है, मान लीजिए आप अच्छे सिंगर हैं और आप पेशे से क्लर्क हैं, आप वहाँ तो कुछ नहीं कर सकते भाई। organisation ने कहा है तुम्हारा काम गाना नहीं है, तुम्हारा काम टाइपिंग करना है, रिपोर्ट्स बनाना है, बनाइए और घर जाइए। लेकिन इनफॉर्मल organisation में मैं दोस्तों के साथ बैठता हूँ, जाम लगाता हूँ, गाने भी गाता हूँ, हम लोग खुशियाँ मनाते हैं। तो ये एक तरह की मेरी जो अंदर की फ्रस्ट्रेशन है ना कि मैं ये कुछ कर सकता था वो नहीं कर पाया, वो फ्रस्ट्रेशन किसी हद तरीके से वेंट करती है। तो इसलिए ये आदमी को ज़्यादा इंटीग्रिटी बना के रखती है organisation के साथ। कहने का मतलब ये रिग्रेट फीलिंग नहीं आने देती उसमें कि वो भले ही organisation के फॉर्मल स्ट्रक्चर में नहीं, इनफॉर्मल स्ट्रक्चर में वो चीज़ बना के रखता है। एक इनने कंट्रीब्यूशन सेटिस्फैक्शन इक्विलिब्रियम एक थ्योरी दी थी। According to Barnard, survival of an organization depends upon the maintenance of equilibrium and between the contributor and the satisfaction of the participants. मतलब देखिए, एक पार्टिसिपेंट जितना organisation में कंट्रीब्यूट कर रहा है और organisation कितना उसको सेटिस्फाई कर रहा है, उसी के हिसाब से एक organisation स्टेबल होता है या फिर इक्विलिब्रियम में रहता है। तो इन्होंने एक तरह से जब इक्विलिब्रियम की बात की तो उन्होंने ये कहा कि लेन और देन बराबर होना चाहिए, इनपुट और आउटपुट बराबर होनी चाहिए। तो उन्होंने कहा कि आदमी को जितना वो आउटपुट इनपुट तो ले रहे हो तुम उससे दबा के, लेकिन उसके सोर्सेज ऑफ सेटिस्फेक्शन आपको ट्रेस करने होंगे। मनी, ठीक है, distinctions, desirable conditions of work, idea of beneficials of workmanship, मतलब कैसे बेनिफैक्शंस उसको मिल सकते हैं, कि कैसा उसका वर्कमैनशिप को प्राइड मिले उसको काम करने में, ये तरह का आपको सर्च करने पड़ेंगे। तो इन्होंने एक ग्रेट इंसेंटिव्स टाइप की चीज़ भी दी थी। मटेरियल रिवॉर्ड जो है वो एक लेवल के बाद काम नहीं आते, तो ग्रेट इंसेंटिव्स क्या थे? Associative attractiveness based on compatibility with associates, adaptation of work condition to habitual methods and attitudes, opportunity for feeling of enlarged participant in the course of events, conditions of communicating with others, और condition on personal comfort in a social relation. मतलब उन्होंने कहा कि केवल जनरल जो पैसे वाली चीज़ है ना वो इनफेक्टिव है। तो उन्होंने कुछ चार इंसेंटिव्स या जनरल इंसेंटिव्स जो है उन्होंने बताया कि कैसे चार टाइप के जनरल इंसेंटिव्स जो उनको बोला वो कैसे हैं कि एसोसिएटेड अट्रैक्टिवनेस होनी चाहिए, ठीक है, based upon compatibility with the associates. आपको ऐसे एसोसिएट्स मिले जहाँ पे आप कंपेटेबल हो। Adaptation of work condition, work condition आपको अडेप्टेबल बनाई जाए, आपको अपॉर्चुनिटी दी जाएगी आप <clears throat> एनलार्ज पार्टिसिपेशन फील करो अपने organisation में।
और कंडीशन ऐसी दी जाएगी आप कम्युनिकेशन अच्छे से कर पा रहे हो पर्सनल कंफर्ट और सोशल रिलेशन में अपने दोस्तों के साथ में। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है एक्सेप्टेंस थ्योरी ऑफ अथॉरिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बर्नार्ड ने traditional classical positional formal theory जिसको बोला जाता है, जो वेबर और फेयोल ने दी, उसको पूरी तरह रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने एडवोकेट किया कि एक्सेप्टेंस थ्योरी ऑफ अथॉरिटी, मतलब आपकी authority, the according to story the basis of legitimacy of superior authority is the acceptance by the subordinates. जब तक सबॉर्डिनेट उस किसी ऑर्डर को मान नहीं रहा है तब तक उसकी अथॉरिटी फेल हो गई। सिर्फ अथॉरिटी ये नहीं है कि आपने पोजीशन में एक आदमी बैठा दिया आपकी अथॉरिटी होगी, नहीं, अथॉरिटी का पूरा काम है कि ये काम सबॉर्डिनेट से करवाना और मनवाना। Thus the superior can exercise authority when it is accepted by the subordinates. Barnard defines authority as the character of communication in a formal organization by the virtue of which it is accepted by the contributor or the member of the organization. तो हम जब अपनी अथॉरिटी ऑर्डर देते हैं, कैरेक्टर का कम्युनिकेशन ऑर्डर जो है organisation का दिया, उसको जब तक एक्सेप्ट नहीं किया जाता तब तक हम ये नहीं मान सकते कि एक पूरी अथॉरिटी एक्सरसाइज हुई। ठीक है, तो उन्होंने ये कहा कि एसोसिएट या सबॉर्डिनेट कब एक अथॉरिटी को एक्सेप्ट करेगा, when he understands the communication intelligibility, जब कम्युनिकेशन उसकी समझ में आ रहा है, कम्युनिकेशन इनकंसिस्टेंट नहीं है, लगातार हो रहा है, मतलब इनकंसिस्टेंट मतलब कंसिस्टेंसी है उसमें। Communication is compatible with the personal interest as a whole, मतलब कम्युनिकेशन ऐसा तो नहीं है कि आपके पर्सनल इंटरेस्ट को क्लैश कर रहा हो। ऐसा कब हुआ था? 1857 में, जब रिलीजियस इंटरेस्ट के साथ में क्लैश हुआ था अंग्रेजों की कारतूस का। When he is able to mentally and physically comply with communication feasibility, मतलब ऐसा फिजिबल भी होना चाहिए कि आदमी ये कम्युनिकेशन कंप्लाई या मतलब फॉलो भी कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, मतलब उस कंडीशन में नहीं है उसको वो काम दे दो कि भाई ये करना है, और कंडीशन उसकी कुछ भी नहीं है कंप्लीट करने की, तो ये भी एक तरह का फेलियर ऑफ अथॉरिटी है। Acceptance of authority according to Barnard is facilitated by the zone of indifference. अब zone of indifference ही फैसिलिटेट करता है अथॉरिटी को। तो ऑर्डर जितने हैं वो तब तक ही एक्सेप्ट करेगा एक जूनियर जो है जब उसके zone of indifference के बीच में वो पढ़ रहे हैं ऑर्डर, तभी तक वो उसको एक्सेप्ट करेगा। तो उन्होंने कुछ प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन भी दिए, जिसमें उन्होंने सेवन प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन के बारे में डिफाइन किया कि every channel of communication should be definite, everyone in the organisation must be have a definite formal channel of communication भी होना चाहिए। लाइन ऑफ कम्युनिकेशन जितनी डायरेक्ट और शॉर्ट हो उतना अच्छा है। Competence of member person serving as communication centre should be adequate, मतलब कम्युनिकेशन एक तरह से सीधी बात है, क्लियर कट होना चाहिए। Complete formal line of communication will be usually must be usually use, मतलब हमेशा ऐसा होना चाहिए फॉर्मल कम्युनिकेशन ज़्यादा यूज़ होना चाहिए, नहीं हो पा रही गड़बड़ हो रही है तो इनफॉर्मल होना चाहिए। The line of communication must not be interrupted by organisation is functioning, कभी इंटरप्शन नहीं होना चाहिए। Every communication must be authenticated, communication अपनी मर्जी से नहीं होना चाहिए, अपर लेवल अथॉरिटी से ऑथेंटिकेटिव होना चाहिए।
तो Chester barnard ने और कुछ strategic factor of decision making में भी कुछ अपने थॉट्स दिए कि बर्नार्ड ने बोला कि थ्योरी ऑफ डिसीजन मेकिंग में भी उन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया। He emphasize that organizational decision making rather than individual decision making the formal is result of deliberation. उन्होंने एम्फसाइज किया ऑर्गेनाइजेशनल डिसीजन मेकिंग पे, ना कि इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग पे। क्यों? क्योंकि पहला जो रिजल्ट है organisation decision making is a deliberation of is a result of deliberation, calculation and thought. ठीक है, organisation में डिसीजन डेलिबरेट करके, डिस्कस करके, कैलकुलेट करके, माप के और सोच कर लिए जाते हैं। और दूसरा जो है डिसीजन मेकिंग जो कौन सा इंडिविजुअल वाला, वो सबकॉन्शियस, ऑटोमेटिव और रिस्पॉन्सिव फैक्टर्स के आधार पर होता है। मतलब आदमी, आदमी का पर्सनल ज़्यादा चीज़ें आ जाती है इसमें, पर्सनल कैसे रिस्पॉन्स कर रहा है, ऑटोमेटिव रिस्पॉन्स माने जैसे आपको किसी देश ने अटैक किया, आपने पटाख से एक और मिसाइल मार दी, ये भी नहीं सोचा कि इसने आपको सिर्फ भड़काने के लिए, आपको युद्ध में खींचने के लिए, बड़े युद्ध में खींचने के लिए एक चाल चली थी। अगर आप उस समय थोड़ा संयम से काम लेते, डिप्लोमेटिक तरीके से इसको संभालते तो आपको ज़्यादा लॉस नहीं होता। तो इसी तरीके से ये मतलब फिस्ट में लिए हुए या गुस्से में लिए हुए डिसीजंस होते हैं या एक तरह के रिस्पॉन्स में लिए हुए कि मैं भी ऐसा ही करूँगा, वो इंडिविजुअल डिसीजन होता है। Decision made by organisation are more logical and rational than personal decisions. सीधी क्या सीधी बात है, organisation डिसीजन ज़्यादा लॉजिकल बताए। बर्नार्ड ने यह भी कहा कि decision maker should distinguish between parts यानी facts accepting the fulfilment of organisation purpose from those which are irrelevant और हॉस्टाइल। मतलब उसमें इतने ज्ञान होना चाहिए कि फैक्ट्स और ऐसे मतलब रूमर्स को सेपरेट कर पाए कि organisation का कौन से फैक्ट गोल फुलफिल कर रहे हैं, कौन उसको हॉस्टाइल कर रहे हैं। This require search determination of strategic factors by analysing situations. तो हमें सिचुएशन का एनालिसिस बहुत अच्छे से आना चाहिए, तभी हम उन फैक्टर्स रिलेवेंट फैक्ट जो है उनको एक्सेप्ट कर पाएंगे और अपने organisation के यूज़ की तरफ बढ़ा पाएंगे। The factor should be control और modified as they influence the organisation decision making. तो फैक्टर्स वो कंट्रोल भी होने चाहिए, मॉडिफाई होने चाहिए अगर वो organisation के डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। अब एग्जीक्यूटिव फंक्शन पर भी इन्होंने कुछ चीज़ें कही, वो क्या थी, उन्होंने ऑब्जर्व किया कि functions of executives relate to all the work essential to essential the vitality endurance of an organisation so far at least it must be accomplished through formal coordination. देखिए ये कह रहे हैं कि फंक्शन ऑफ एग्जीक्यूटिव जो है वो relate to all the work essential to the vitality and endurance of the organisation. मतलब एग्जीक्यूटिव का फंक्शन जो है वो वाइटैलिटी और इंड्योरेंस ऑफ organisation पे बिल्कुल रिलेट होता है। वाइटैलिटी मतलब इंपॉर्टेंस या फिर प्रमुखता, एंड्योरेंस मतलब एक तरह का उसका रगडिटी, देखते हैं हम कितना मजबूत हमारा organisation. तो ये सब चीज़ें जो हैं फंक्शन जो है वो हमेशा फॉर्मल कोऑर्डिनेशन के थ्रू अचीव होने चाहिए। Executive work is not that of organisation but it is a specialised work of maintaining the organisation in operation. तो इन्होंने एग्जीक्यूटिव जो फंक्शन है उसको अलग किया कि बोले ये केवल organisation का काम करते हैं ना काम करते वाली चीज़ नहीं है, ये एक तरह का स्पेशलाइज्ड वर्क है जो हमेशा organisation का ऑपरेशन मेंटेन रखता है। और he is regarding the following three essential factors of function of executive. उन्होंने अलग से एक आदमी बताया और उसके कुछ फंक्शंस बताए। Establishing and maintaining the system of communication in the organisation. ये आदमी क्या करता है, सिस्टम में ऑपरेशंस रेडी रखता है। ऑपरेशन में सबसे पहले चीज़ आती है कम्युनिकेशन, इस सिस्टम के अंदर कम्युनिकेशन कैसा है, नहीं तो कोऑर्डिनेशन फेल हो जाएगा। Securing essential efforts and services from subordinates by motivating them to exert themselves for organisation purpose. ये असेंशियल एफर्ट्स और सर्विसेज सबॉर्डिनेट्स से एग्जर्ट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तो मोटिवेट कर करके उनको, मतलब देखिए organisation को बहुत अच्छे से देख रहा है, अंदरूनी तौर से मजबूत कर रहा है। Formulating and defining the purpose and objectives, purpose and objective formulate करता है ताकि आगे लोगों को पता रहे वो कर क्या रहे हैं। तो हर्बर्ट समन ने फर्दर इस बर्नार्ड के थॉट को डेवलप किया था। उन्होंने बाउंडेड रैशनल मॉडल एक दिया था डिसीजन मेकिंग का, उसमें इन्होंने इसी को थॉट को डेवलप किया। उन्होंने एडवोकेट किया कि कॉन्सेप्ट ऑफ सेटिस्फाइसिंग, ठीक है, सफाइसिंग एंड सेटिस्फाइंग का सेटिस्फाइसिंग उन्होंने वर्ड बनाया था, बिहेवियर अगेंस्ट मैक्सिमाइजिंग बिहेवियर, ठीक है, मैक्सिमाइजिंग बिहेवियर की जगह सेटिस्फाई करने वाला बिहेवियर होना चाहिए। और ये maximising behaviour Weber, Taylor, Fayol जो क्लासिकल थिंकर है उन्होंने में प्रोपोनेंट किया था। Is the most important exponent of behavioural approach in administrative studies. तो हमने Chester barnard का ये देखा कि बिहेवियरल स्टडीज़ के बहुत बड़े एक्सपोनेंट थे, एग्जीक्यूटिव फंक्शन से लेके इनका सबसे इंपॉर्टेंट zone of indifference से लेके कितना कुछ इन्होंने दिया है। तो आज का ये चैप्टर हम यहीं ख़त्म करते हैं और आगे भी आपको इस तरह के वीडियोस, लंबे लंबे वीडियोस एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी वाले मिलते रहेंगे। आप वीडियो को देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए और हमें भी मोटिवेशन दीजिए। धन्यवाद।